Hi guys, so very good afternoon to all of you. Please join this session, and this session is all about the short trick video. So this is one of your time, speed and distance question. तो आज हम लोग time speed and distance question का शॉर्ट ट्रिक सीखेंगे। तो guys welcome to Safalta class, आप सभी का स्वागत है। प्लीज ज्वाइन एंड देखिए इस क्वेश्चन को कैसे शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व करते हैं। तो एक बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का, और क्वेश्चन बड़ा Interesting है, ठीक है। क्वेश्चन ये बोल रहा है a man travels from P to Q at 90 and Q to R with 60, ठीक है। मतलब हमारे पास अगर हम एक लाइन खींचे तो यहाँ से P to Q, suppose this is P, this is Q and this is R, तो यहाँ से यहाँ तक गया at the rate of 90 kilometre per hour, ठीक है। और फिर यहाँ से Q to R 60, अब यहाँ से यहाँ वो 60 किलोमीटर पर गया, ठीक है, 60 kilometre per hour. The total distance between P and R, अब आप देखो total distance between P and R, तो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है, वो आपका 200 किलोमीटर है। अगर उसका एवरेज स्पीड 75 है तो क्वेश्चन बोल रहा है what is the distance between P and Q. अब आप सोचो अगर मैं इसे बेसिक से सॉल्व करवाऊं, क्यों मैंने एक ट्रिक आपको बताना है आज, that is very important, क्योंकि अगर आप इसको ट्रेडिशनल मेथड से सॉल्व करोगे तो जो आपका एवरेज स्पीड होता है, जिसको हम लोग औसतम चाल बोलते हैं, वो क्या होता है, distance upon time, speed equal to distance upon time. तो एवरेज स्पीड क्या हो जाएगा, total distance upon total time, है कि नहीं, total distance upon total time. तो ये वैल्यू तो आपको दिया गया है, ठीक है, और टोटल डिस्टेंस भी दिया गया है, बट क्या है क्वेश्चन में आपका टाइम क्या होता है, टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, क्योंकि एक ही फॉर्मूला है पूरे चैप्टर में, S equal to D upon T, तो इसी को आप बार बार घुमाते रहो, चलाते रहो। So time is equal to distance upon speed. तो अगर मैं डिस्टेंस को कुछ ले लूं, जैसे ये आपका टोटल 200 है, मैं इसको ले लिया एक्स, तो इसको 200 माइनस एक्स लूंगा, तो इस तरह से अगर मैं सॉल्व करूंगा तो एक टाइम, टाइम मतलब टोटल टाइम, तो टाइम पी टू क्यू और plus Q to R, correct ना, क्यू टू आर। तो अब हम इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये आपका बहुत ही लेंदी और ट्रेडिशनल अप्रोच हो गया, बट आंसर आएगा डेफिनेटली। तो ये नहीं करना है क्योंकि जब बुक में ये दे ही दिया है तो मतलब क्या है उस चीज़ का, कुछ नया सीखते हैं, ठीक है, वो नया इंपॉर्टेंट है और ऑप्शंस भी आपके सामने है। मैंने बहुत सारे सेशंस लिए हैं, उसमें मैंने देखा है जो किसी का आंसर 120 आता है और तो किसी का आंसर 100 आता है। तो कंफ्यूजन क्यों होता है वो अभी आपको हम बताते हैं, ठीक है। तो देखते हैं अपना शॉर्ट ट्रिक क्या है। देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ भी एलिगेशन ले सकते हैं। अब क्वेश्चन अराइज होता है एलिगेशन ही सर क्यों ले रहे हैं, ठीक है। एलिगेशन इसलिए लेंगे क्योंकि अपना ये मीन स्पीड दिया है 75, 75 किलोमीटर मीन स्पीड दिया है, तो एवरेज मीन एवरेज रिजल्टेंट इसी को बोलते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे P to Q ले लूँ जिसका वैल्यू यहाँ पे कितना दिया है 90 किलोमीटर पर आवर, तो अगर मैंने एवरेज स्पीड लिया है तो सबका एवरेज स्पीड ही लेंगे, क्योंकि यूनिट सेम होना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली ये एक्सप्रेस करता है रेशियो में नीचे, ठीक है।
दूसरे में Q2R कितना है 60, तो ये Q2R है, ठीक है। तो थ्योरी ये बोलता है जब कभी आप अगर स्पीड के रिस्पेक्ट में आप जो भी यहाँ पे एलिगेशन लगाते हो तो वो आपका जो रेशियो होता है उसमें टाइम कांस्टेंट, मतलब आपको वो टाइम के रिस्पेक्ट में आएगा, ठीक है। तो अगर हम इसको डिफरेंस करें तो ये आ जाएगा 15 और ये भी आ जाएगा 15। इस क्वेश्चन को बहुत ईजी हम लोग बना सकते हैं क्योंकि यहाँ पे टाइम ही कांस्टेंट हो गया देखा जाए तो, ठीक है। तो जो रेशियो आया वो टाइम के रिस्पेक्ट में आया, बहुत ही मतलब वन लाइनर क्वेश्चन मैं बना रहा हूं इसको, ठीक है। Speed equal to distance per unit time, तो अगर टाइम कांस्टेंट है तो डिस्टेंस को भी हम लोग इसको बोल सकते हैं। तो बेसिकली जो रेशियो आया वो रेशियो इन दोनों का कितना आ जाएगा, दैट इज बेसिकली 33 या 32 जा, तो हम इसको थ्री इज टू टू भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो 90 और इज टू सिक्सटी को हम लोग थ्री इज टू टू भी लिख सकते हैं। अब क्वेश्चन आपका बहुत ही सिंपल है, सपोज ये पी टू क्यू है और ये क्यू टू आर है, ठीक है। अब आप देखो क्वेश्चन में टोटल डिस्टेंस दिया हुआ है, कितना है टोटल डिस्टेंस 200 किलोमीटर। तो 3 प्लस टू फाइव का वैल्यू अगर 200 किलोमीटर है तो 1 का वैल्यू कितना हो जाएगा 40। और क्वेश्चन किसका पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है what is the distance between P and Q, तो पी और क्यू का डिस्टेंस कितना हो जाएगा 3। तो आंसर आना कितना चाहिए, 40 का 3 जा, तो 40 का 3 जा कितना हो जाएगा दैट इज 120। तो answer for this question is 120। अगर आप डिटेल में भी सॉल्व करोगे तो आंसर आपका सेम आएगा, तो कंफ्यूजन नहीं है क्योंकि क्वेश्चन पी एंड क्यू का पूछा है। हाँ, डिस्टेंस तो टोटल दिया है ना, पी से लेके आर, तो डिस्टेंस तो टोटल ही हमने लिया है, ठीक है। तो वन लाइनर क्वेश्चन, और इस तरह के बाकी ट्रिक्स को देखने के लिए मेरे वीडियोस को देखते रहो Safalta के यूट्यूब चैनल पे। तो thank you guys, I hope आपको ये समझ में आया। और याद रखिएगा ये बहुत ही शॉर्टकट मेथड है, वन लाइनर क्वेश्चन मैंने बना दिया इसको और ईजिली हमने सॉल्व भी कर लिया। तो thank you to all of you guys, keep watching my short video on YouTube. Thank you guys.